हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी किचन में, जिसका नाम है swad punjabian da। और आज हम बनाने जा रहे हैं सबकी मनपसंद Chilli Cheese। इसके लिए हमने एक कटोरी ली है, उसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है और एक चम्मच हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको घोल लेंगे और इसका घोल बना लेंगे इस तरह से। इतना ही पतला हमने घोल बनाना है, ज़्यादा पतला और ज़्यादा गाढ़ा घोल नहीं बनाना है। इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होगी। और अब हमने 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह काट लिया है और इसको एक बाउल में डाल देंगे। आप पनीर के टुकड़े किसी भी साइज़ में काट सकते हैं। और इसमें डाल देंगे हम 2 चम्मच चावल का आटा और 2 चम्मच ही हम इसमें डाल देंगे कॉर्न फ्लोर। आप चावल के आटे की जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डाल दिया एक चौथाई चम्मच हमने नमक। और अब हमने इसमें डाल दी है जो हमने लाल मिर्च का घोल बनाया था वो डाल दिया है इसको। इसको इस तरह फैलाकर सब में डाल दें इस तरह। और अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको जेंटली हाथों से आप मिक्स कर लें, हल्के हाथों से। आप इसको हाथ से भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं ताकि ये हमारे पनीर के टुकड़े टूटे ना। इस तरह मैंने इन सभी को कोट कर लिया है। और अब हमने एक तेल ले लिया था, गरम कर लिया था उसे, और उसमें हम अब इसे फ्राई कर देंगे इस तरह। इनको हिलाना नहीं है, जब ये सिक जाएंगे तब इसे हम हिलाएंगे इस तरह। ये हमारे पनीर के पीसेस फ्राई हो गए हैं, हम इन्हें निकाल लेंगे। अब एक पैन में एक चम्मच Oil गरम करेंगे, उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे एक चम्मच और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। और इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च और लाल मिर्च पतली पतली स्लाइसेस जो हमने काट ली थी इस तरह से। इसको भी हम हल्का हल्का फ्राई करेंगे। और अब डाल देंगे इसमें हम एक कटा हुआ प्याज। इसको इस तरह से मैंने काट लिया था। और अब एक शिमला मिर्च काट के डाल देंगे इसमें। इनको आप पहले से ही काट के रख लें। इसमें डालेंगे स्वीट रेड चिली सॉस एक चम्मच, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस और हाफ चम्मच सोया सॉस डाल देंगे इसमें। और इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें हम डाल देंगे अब नमक।
और इसको अच्छी तरह से एक दो मिनट के लिए उबालेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम कॉर्न की स्लरी। ये कॉर्न की स्लरी हमने बनाई थी एक चम्मच कॉर्न फ्लोर और दो चम्मच पानी से। इस तरह इसको डाल देंगे। ये देखिए अब एकदम हमारी ग्रेवी थिक हो जाएगी। ये देखिए डालते ही थिक हो गई है। और अब हम इसमें डाल देंगे हमारे ये पनीर के टुकड़े तले हुए, लेकिन इसको फ़ौरन गैस को बंद कर देंगे वरना आपका पनीर टाइट हो जाएगा। इस तरह से ये अब हम मिक्स कर लेंगे और ये हमारे Chilli Cheese तैयार है। गैस को तुरंत बंद कर देना है। और मैं दोबारा मिलूंगी एक नई RECIPE के साथ, तब तक के लिए बाय।